Welcome to ShuklaStudyPoint, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल ShuklaStudyPoint में। मैं ShivamShukla आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करेंगे बड़ी ही झुमाने वाली कविता, और उस कविता का नाम है तनी झूम के बरस। क्या नाम है भैया? तनी झूम के बरस। लिखे किसने है इसको, मतलब लिखा किसने है? तो adyaprasad mishra unmatt जी, जिसको अभी से हम पढ़ते आ रहे हैं। इनकी जो है कविताओं को हमने पढ़ा, और भी आपने कविताओं को इन, इन, इन्होंने पढ़ा होगा, इनकी कविताओं को हमने व्याख्या करी। जैसे गर्मी आई आपने पढ़ा होगा, आज दिवारी या, लेकिन वीडियो शायद अभी नहीं बनी, जल्द ही आएगी। पाती इनकी कविता बड़ी मस्त है, एक फौजी के ऊपर है, इसको भी मैं बताऊंगा। और डगर महकी, इनकी सब सारी की व्याख्या मैं कर चुका हूँ। पाती और एक कविता और बची है, उसकी नहीं कर पाया हूँ, तो जल्द ही इसी सीरीज, सीरीज में आएगी। तो वीडियो को अभी लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को शेयर करिए भाई लोग, क्योंकि आप लोगों के पर्सनल रिक्वेस्ट पर मैं ये वीडियो बनाता हूँ और हिंदी साहित्य में आपको एकदम से रुचि पैदा कर दूंगा, ये गारंटी मेरी है। आपको एक एक बात का अर्थ बताऊंगा, भावार्थ बताऊंगा, सारी चीज़ें आपके समझ में आएगी। फिर खुद ही आप इसमें विशेष वगैरह लिख देंगे कहाँ पर क्या चीज़ें विशेष बताई गई हैं इसमें, ठीक। चलो, तो तनी झूम के बरस, भैया झूम कर कौन बरसता है? सबसे पहली बात बादल बरसता है। तो एक बात समझ लीजिए, तनी झूम के बरस adyaprasad mishra unmatt जी ने लिखा है। और एक इसी के पैरेलल एक कविता आपने पढ़ा होगा, बदरा आई जा रही, इसकी व्याख्या हमने कर चुके हैं, मतलब मैं कर चुका हूँ इसकी व्याख्या, तो इसको आप देख लीजिएगा। तो बदरा आई जा रही, उसमें भी यही बातें अधिकतर आपको देखने को मिलेंगी, और तनी झूम के बरस इसमें भी। तो बदरा आई जा रही वो शुक्ला जी की है, बंसीधर शुक्ला जी की, लेकिन तनी झूम के बरस ये कविता किसकी है? ये adyaprasad mishra unmatt जी की है। तो इसको आप ध्यान रखेंगे, आद्या प्रसाद मिश्रा जी ने कहा था कि तनी झूम के बरस, ठीक है, उनके घर में, उनके गांव में सूखा पड़ा था। और जो बदरा आई जा रही है, बादल जो है उनके गांव में हमेशा बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ रही थी और उनके शुक्ला जी के, तो उन्होंने बुलाया था कि बदर, बादल को पत्र भेजा था, ठीक। तो इस प्रकार से याद रख लेंगे कि इनकी कविता ये है, इनकी कविता ये है। और इनकी कविताओं को थोड़ा बहुत आप पढ़ेंगे ताकि जो है इनमें जो छंद वगैरह जो आपको दिए इसमें पढ़ रहे हैं, कविता कैसी है, गेय पद है, तो इसको आप ध्यान रखेंगे ताकि जो है मिक्स ना हो कि कभी आपसे एग्जाम में पूछ लिया जाए तो आप बदरा आई जा रहे में तनी झूम के बरस की कर दें और तनी झूम के बरस में बदरा आई जा रहे की कर दें, तो ऐसा नहीं करना। तो बड़ी ध्यान से उस कविता को देख लीजिएगा, इसको भी। चलो शुरू करते हैं भैया। b.a तृतीय वर्ष के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, हिंदी साहित्य Paper 1 में आपकी आधुनिक अवधि काव्य शामिल है, उसी के अंतर्गत ये सारी चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। जनपदीय भाषा साहित्य इसका नाम होता है पेपर का। चलो शुरू करते हैं। तनी झूम के बरस adyaprasad mishra unmatt जी की एक कृति है, एक रचना है, एक कविता है। इसकी चलते हैं व्याख्या करते हैं और भावार्थ को भी समझते हुए और इस मतलब पूरा करते हैं कविता को। देखिए, नदी कूप सर ताल के सहारे बदरा, तनी झूम के बरस कजरा रे बदरा। मतलब क्या है? नदी कूप सर ताल के सहारे बदरा, तनी झूम के बरस कजरा रे बदरा। इसको गेय पद में भी गाया जा सकता है मित्रों, इसको गेय पद में भी गाया जा सकता है। कैसे?
नदी कूप सर ताल के सहारे बदरा, तनी झूम के बरस कजरा रे बदरा। इसी पर म्यूजिक शुरू हो जाएगी। तो इस प्रकार से ये गेय पद है। तो आप विशेष में गेय पद लिख सकते हैं, ठीक, जिसको आप गेय पद में बना सकते हैं, यानी गाने के रूप में लिख ले सकते हैं, उसी को गेय पद कहा जाता है, यानी गाने वाला पद, ठीक। तो इसको आप गा सकते हैं। तो ये बात एक विशेष में आप नोट डाउन करके नीचे लिख सकते हो। आगे देखते हैं, कविता को लिखने से पहले शुरुआत में आप संदर्भ लिखेंगे, संदर्भ के बाद में आप प्रसंग लिखेंगे। अब इसमें चूंकि प्रसंग यहाँ पे एक ही प्रसंग बनेगा कि बादल का आवाहन करते हुए आद्याप्रसाद मिश्रा जी ने बादल को एक प्रकार से कहा है कि मतलब उस बादल के घनघोर वर्षा करने का आवाहन किया है कि बादल खूब जो है मतलब एकदम से बरसे, जिससे उसका कलर क्या हो जाए काला, क्योंकि जब बादल काले होते हैं तभी बरसते हैं, तो काले बादल का आवाहन किया है इन्होंने, ठीक। बस इन बस इतना लिख देंगे, प्रसंग हो गया। उसके बाद में व्याख्या में यानी जो आपकी व्याख्या होगी उसको डालेंगे। उसके बाद में लिखेंगे, फिर नीचे आपको विशेष लिखना होता है, तो विशेष में लिखेंगे कि जो है इसमें गेय पद है, इसमें जो है गर्मी से व्याकुल व्यक्तियों के लिए बारिश की व्यवस्था करी गई है, किसान के प्रति सहानुभूति प्रदर्शित की गई है इस बात में यहाँ पर, ठीक है। चलिए अभी बताते हैं। और पंक्ति कब लिखेंगे किसान वाली, किसान वाली पंक्ति लिखेंगे जब वो हर लेकर के निकलता है। अभी मैं सारी बातें आपको शुरुआत में बता दे रहा हूँ ताकि बाद में आपको कोई चिंता ना हो। तो इसलिए कहते हैं अंधाधुंध बरस धरती के चूनर कह दे धानी। अब यहाँ पे चूनर जो धरती की जो रंग है धरती का, उसको धानी रंग कलर, कलर बात करने की कह रहे हैं, मतलब कि, कि फसल ठीक ठाक हो जाए, ठीक। आंख मूंद के बरस बदरा, इस प्रकार से कहते हैं कि बदरा इस प्रकार से बरसे ताकि लोग अपने अपने घर से लेकर के हल वगैरह निकल लें, ताकि जो है खेत के लिए, ठीक। ये बात भी ध्यान रखेंगे। तो अभी आगे चल करके हम देखेंगे कि लइके महंगू निकरें और बिया लिहे शिवरानी, तो ये अंधाधुंध बरस धरती के चूनर कह दे धानी। तो यहाँ पर ये कविता, ये पंक्ति आप लिख सकते हैं विशेष में कि यहाँ पर किसान के प्रति सहानुभूति प्रकट करी गई है, ठीक। चलो अब हम व्याख्या करते हैं बिना इधर उधर की बातें आपको बताए हुए। चलिए, नदी कूप सरताल के सहारे बदरा, तनी झूम के बरस कजरारे बदरा। तो भैया देखो, नदी कूप सरताल के सहारे बदरा, अब कब तक नदी कूप और मतलब नदी, नदी तालाब कुआं इन सब के सहारे हम बैठे रहेंगे। अब जो है आपका एक सहारा बचा है और इन सब के सहारे अब नहीं रह पाते हैं हम, इन सब में पानी ख़त्म हो चुका है, इसलिए अब आपके सहारे पर हम भी हैं। और साथ ही साथ यहाँ पर एक अर्थ और निकल रहा है कि नदी कूप सर ताल के सहारे, मतलब नदी कुआं ताल ये सब आपके ही सहारे पर चलते हैं, यानी जब आपकी बारिश होगी या आपसे वर्षा होगी तभी इसमें जल संचय होगा, मतलब तभी इसमें पानी इकट्ठा होगा नदी में, कुआं में, तालाब में। तो ये सब जो हैं ये आपके सहारे हैं। किससे कह रहे हैं अद्याप्रसाद मिश्रा जी? ये बादल से कह रहे हैं कि हे बादल, नदी कुआं तालाब ये आपके ही सहारे बैठे हुए हैं। जब आपकी आप जल वृष्टि करेंगे, जल वर्षा करेंगे, तभी इसमें क्या होगा, जल संचयन होगा या फिर जल इकट्ठा होगा, ठीक। पहली लाइन की समझ में आ गई, आगे बढ़ो।
तनी झूम के बरस कजरारे बदरा। बादल से कहते हैं कि हे बादल तनी झूम कर बरस आप, मतलब झूम कर मतलब खूब घना घोर बारिश हो, धुंधली छा जाए पूरी पृथ्वी पर, मतलब एक प्रकार से मोतियन की जो है नालियां बहने लगी, मतलब खूब बरस, बहुत ज़्यादा मात्रा में पानी हो, चार छः लहरा पानी बरसे, ठीक इस प्रकार से आह्वान करते हैं। तो तनी झूम के बरस कजरारे बदरा, ताकि क्या हो जाए, नदी कुआं तालाब भर जाए, नदी कुआं तालाब का भर चीज। समझ आई बात? चलो आगे बढ़ो। बदरा बरस पियासी धरती कई छाती बा दरकी, और लता पतर सूखे बिरछन के टहनी सगरी लड़की, और घूम घूम के बरस कजरारे बदरा, तनी झूम के बरस कजरारे बदरा। समझो भैया, बदरा बरस पियासी धरती, बादल से कहते हैं बादल बरसो, खूब बरसो आप। क्यों बरसो? पियासी धरती, धरती बहुत ज़्यादा प्यासी है, और जब धरती बहुत ज़्यादा प्यासी होती है तो धरती क्या होने लगती है, फटने लगती है। तो छाती बादर की मतलब धरती का जो छाती मतलब सीना प्रकार से धरती की जो भूमि होती है, खेतों वगैरह में आप देखते हैं जब धान की फसल कट जाती है तब क्या होता है, जो पृथ्वियाँ होती है वो दरकी होती है, फटी हुई होती है, तो उसी को कहते हैं धरती की छाती का फटना। ठीक, समझ गए बात? तो कहने का आशय यह है कि धरती खूब ज़्यादा प्यासी है और अब वह जो है फटने लगी है, धरती क्या हो रही, चिटकने लगी है। ठीक, तो वहाँ पे ये बात कह रहे हैं कि इसलिए बरस बदरो मतलब बदरा बरसो, ताकि क्या हो जाए, जो धरती प्यासी है वो अपनी प्यास बुझा सके, क्योंकि धरती का और बादल का बड़ा अच्छा कॉम्बिनेशन बनाते हैं, एक प्रेमी और प्रेमिका का कॉम्बिनेशन है। क्योंकि ये धरती नामक जो प्रेमिका है ये बादल नामक प्रेमी से प्रेम करती है, और जब यह प्रेम करती है तो जब जो धरती होती है जब इसको मतलब ज़्यादा जो है मतलब मिलने की इच्छा होती है तो ये फटने लगती है। ठीक है, ये प्यासी जब होती है तो फटने लगती है, मतलब कि जब इसको प्यार करने की इच्छा होती है तो यह फटने लगती है और बादल का आवाहन करती है, और बादल कहीं से आकर के जल वृष्टि करता है, जिसके तदुपरांत इसकी इच्छा समाप्त हो जाती है। समझे बात? तो यहाँ पर एक तात्पर्य ये भी आप ले सकते हैं। ठीक, जब आप कभी रिसर्च वगैरह कर रहे हो, आप बड़े एमए वगैरह में जब ऐसी प्रश्नावली आपसे पूछे जाएगा तब आप यहाँ तक इतने डीप में जाएंगे। अगर बीए में लिख देंगे तो जी चेक करेगा कॉपी, वो समझ ही नहीं पाएगा कहाँ तक ले गया है बच्चा इसको। ठीक, चलो। लता पतर सूखे बिरछन कर टहनी सगरी लड़की। लता मतलब होता है जो जो है बंवर वगैरह होती हैं, पतर मतलब पत्ते, ठीक है, बिरछन, बिरछन मतलब होता है वृक्ष यानी पेड़ पौधा, और कई टहनी, टहनी मतलब डोंग मतलब डाल जितनी भी होती हैं सब क्या है, सगरी मतलब ये नहीं होता कि सागर, सगरी मतलब सब जितने भी ये सब है मतलब बंवर पाता जो है वृक्ष यानी पेड़ है, खुद है पेड़ की जो डालियां हैं वो सब सब क्या हो गई हैं, सूखे के कारण से जो सूख गए हैं उसके कारण से क्या हो गई हैं, लटक गई हैं। भैया क्या हो गई हैं, लटक गई हैं। क्यों लटक गई? क्योंकि पानी नहीं मिल रहा है। पानी नहीं मिल रहा है तो पत्ता सूख गए हैं, बबर सूख गई है, वृक्ष के सभी डालियां सूख गई हैं और सूखने के तदुपरांत ये सारे जो वृक्ष के जो तत्व हैं ये लटक चुके हैं। क्या हुए हैं? लटक गए हैं। आगे बढ़ो तो इसलिए इन सभी को हरा भरा रखने के लिए घूम घूम के बरस कजरारे बदरा, तनी झूम के बरस कजरारे बदरा। समझे बात? तो भैया कह रहे हैं कि तनी घूम घूम कर, जब देखते हैं कभी वर्षा होती है तो बारिश में जब कभी आप लोग नहाते हैं, आनंद लेते हैं, तब कभी आप जो है अपने छत पर निकलिए और उसके बाद में देखिए बादल जब पानी बरसता है तो किस प्रकार से उमड़ उमड़ के बरसता है, बादल घूमता है इधर उधर, मतलब इधर का बादल कभी उधर जाएगा, उसमें लगता है कि कोई क्रिया हो रही बादल में। तो वही कह रहे उमड़ उमड़ या घूम घूम के बरस। जब बादल घूमने लगते हैं तो पूरे जो है वातावरण में छा जाते हैं बादल, तो कुछ प्रकार की मतलब धुंध छा जाता है एक प्रकार से। तो इस प्रकार से जब बादल घूम घूम कर बरसेंगे तो बहुत ज़्यादा पानी बरसेगा, इसलिए करें तनी घूम घूम के बरस कजरारे बदरा। और कजरारे मतलब होता है जब बादल का रंग काला हो जाए, तो जब बादल का रंग काला हो जाता है तो पानी बहुत ज़्यादा बरसता है और अंधेरा छा जाता है पृथ्वी पर। इसलिए ये बार बार कह रहे हैं कि कजरारे बदरा, क्योंकि काजल बादल यानी जब करिया बादल आएगा, काला बादल आएगा तो बहुत ज़्यादा वर्षा होगी, इसलिए यहाँ पर काले बादल की बार बार आवाहन कर रहे हैं adyaprasad mishra unmatt जी। ठीक, तनी झूम के बरस कजरारी बदरा, तो झूम झूम कर बरसो कजरारी बदरा, क्योंकि तमाम सारी चीज़ें आपको आवाहन कर रही, तमाम जो है व्यक्ति या तमाम प्रकार की चीज़ें आपसे जो है मतलब आपको बुला रही हैं, आपसे मतलब जो है सहानुभूति रखते हुए। सहानुभूति क्या, सहानुभूति हम लोग मतलब वो रखता है हमारे प्रति तब बरसता है। ठीक, चलो आगे बढ़ते हैं, ये हो गया। आगे देखिए, ताल ताल तलैयन अब पानी के बदले धूरी उड़ावें। क्या हो गया भैया? ताल तलैयन अब पानी के बदले धूरी उड़ावें। ताल और तालाब मतलब ताल तलैया मतलब जो छोटा होता है उसको तलैया कहते हैं, जो थोड़ा बड़ा हो गया उसको तालाब कहते हैं। तो जो छोटे मोटे तालाब, छोटे बड़े तालाब हैं जिसमें पानी होना चाहिए, उस पानी के स्थान पर अब क्या है, धूल उड़ा रहे हैं वो। तो पानी की लहरें नहीं आ रही हैं उसमें, अब क्या हो रहा है, तालाब से धूल उड़ रही है। ठीक है, क्योंकि अब तालाब फट चुके हैं, धरती का जो वो है सीना या छाती वो क्या हो गया है, चिटकने लगा है, तो ताल तालाब भी सूख चुके हैं। चिरई और चिरोमन झंखै मन आपन समझावें। चिरई और चिरोमन, चिड़िया और चिड़िया के बच्चे या फिर अन्य प्रकार के जो चिड़िया वगैरह हैं, ठीक, वो क्या कर रहे हैं, वो अपने मन को किसी प्रकार से संतोष दे रहे हैं, किसी प्रकार से जो है दिन अपना काट रहे हैं। मतलब चिरई जो है उसके छोटे छोटे बच्चे हैं और वो छोटे छोटे बच्चे जो हैं कहते हैं मम्मी पानी कब बरसेगा, पापा पानी कब बरसेगा, तो मम्मी पापा समझाते हैं बेटा ठीक है दो तीन दिन बाद बरसेगा, सब्र करो थोड़ा सा, बरसेगा, किसी तरह से काम चलाओ अभी। तो वो इसीलिए अपने मन मतलब झंखे मन आपन समझावें। इसी प्रकार से एक दूसरे का मन समझाते हैं, अपने मन को समझाते हैं कि हाँ एक, एक ना दिन एक दिन जल वृष्टि होगी। आगे देखिए, बड़ी धूम के मतलब बड़ी धूम से बरस कजरारे बदरा, तनी झूम के बरस कजरारे बदरा, मतलब तनी धूम से बरस। धूम मतलब होता है एक धूम मचाले पिक्चर आपने देखी होगी, धूम मचाले पिक्चर देखी है तो मतलब उसमें देखते हैं बहुत ज़्यादा धूम मचा देता है, तो इस प्रकार से हो मतलब बहुत ज़्यादा ही पानी बरसो, कहने का आशय है बहुत ज़्यादा पानी बरसे, उसी को कहते हो कजरारे बदरा। समझिए आप लोग, तनी झूम के बरस कजरारे बदरा। आगे देखते हैं, अंधाधुंध बरस धरती के चूनर कई दे धानी, मतलब इस प्रकार से बरसो, आंख मूंद कर बरसो, कोई चिंता नहीं इस समय, किसी की फसल विनष्ट नहीं होनी है, सब खुशी हो जाएंगे अगर आपकी एक एक बूंद पृथ्वी पर पड़ जाएंगी। और धरती का रंग कैसा हो जाएगा, हरे मतलब भर जाएगा, यानी धानी रंग की धरती हो जाएगी। जानते हैं धानी रंग जो है एकदम से हरी भरी हो जाती है जब पूरी पृथ्वी, तो वहाँ पर इस तरह के धानी रंग का जो है तात्पर्य लिया गया है। तो अंधाधुंध बरस धरती के चूनर कह दे धानी, हर लइके महंगू निकरे और बिया लिहे शिवरानी। इस प्रकार से पानी बरसो कि कंदई लग जाए, पानी क्या हो सबके खेतों में भर जाए, और धान लेकर के, धान की बिया लेकर के कौन निकले, शिवरानी निकले। शिवरानी कौन है, ये महंगू की पत्नी है। महंगू की पत्नी कौन है, शिवरानी है। तो महंगू क्या लेकर के निकलेंगे, हल लेके निकले ताकि कंदई कर लें खेत में, मतलब खेत को बना ले धान बोने के लिए। और जो शिवरानी है वो बिया लेकर के निकले और वहाँ पे छींट दे और वहाँ पे उसकी क्या हो जाए, रोपाई हो जाए धान की। तो ये इस प्रकार से बरसों की कंदई लाग जाए। कहने का मतलब ये है, गांव में समझते हैं कंदई लगना, कि जब धान के लायक जो है पानी बरसे कि जिसमें धान बैठा सके आप, ठीक। आंख मूंद के बरस कजरारे बदरा, तनी झूम के बरस कजरारे बदरा, मतलब किसी प्रकार का किसी को हानि नहीं होगी। इस प्रकार से आप बरसो, मतलब इस समय बरसने से हानि नहीं होगी किसी प्रकार से। इस प्रकार से आप आंख मूंद करके बरसो, आंख मूंद के बरसो, ठीक। आगे देखो, झुंड झुंड लड़कन का जुड़ के खेल काल कलौटी। देखते हैं जब कभी कभी जब बहुत ज़्यादा पानी वानी नहीं बरसता है तो कभी कभी देखते हैं गांव में जो बच्चे होते हैं छोटे छोटे, वो क्या करते हैं, दो दो बाल्टी पानी जो है सबके द्वार पर जाते हैं और सबसे जो है कुछ लेते हैं, अनाज वगैरह जो कुछ लेना होता है। छोटे छोटे बच्चे होते हैं तो क्या करते हैं, पानी जो है उसी द्वार पर क्या करते हैं, दो तीन बाल्टी फेंक देते हैं, उसके बाद में उसी में लोटते हैं, मतलब काल कलौटी खेलते हैं। इसी को कहते हैं काल कलौटी खेलना, मतलब क्या करते हैं, पानी फेंक फेंक के लोटते हैं ताकि पानी बरसे। अब यहाँ पे इसका तात्पर्य क्या है, अब यहाँ पर एक बात ये देखें कि जो आद्याप्रसाद मिश्रा जी हैं ये गांव के प्रति सहानुभूति रखते हैं। इसका प्रमाण निम्न पंक्तियों से मिलता है कि झुंड झुंड लड़कन का जुड़के खेले काल कलौटी, क्योंकि इस पंक्तियों में क्या हुआ है, जो गांव की मेन भूमिका होती है, अगर कोई व्यक्ति सच्चा गांव का है, एकदम से गांव ही का है, तभी वो ये कविता लिख सकता है। तो इस प्रकार से आद्याप्रसाद मिश्रा जी ने गांव को बहुत अंदर से देखा है, अंदर से झांका है, ठीक है। तो यहाँ पर एक विशेष ये लिख सकते हैं, भैया विशेष की झड़ी लगा देंगे अगर पूरी वीडियो हमारी ये देख लेंगे तो एकदम से मतलब समझ लो आपको कोई पढ़ाएगा नहीं इस प्रकार से, जिस प्रकार से बता रहा हूँ एकदम से फोड़ फोड़ के, ठीक। चलो तो लड़के क्या करें, काल कलौटी खेलें, मतलब पानी बरसे तो लड़के जो बाल्टी से पानी डाल डाल करके काल कलौटी खेलते थे वो नौबत ना आए। अब जो है लड़के जब आपकी पानी बरसे उसी में जब देखते नहीं गांव में लड़के निकलते हैं खूब ज़्यादा पानी, अब पानी बरसता है खूब निकलते हैं नहाने के लिए, उसी मतलब जो हीला मतलब जो लेवा हीला जो कुछ भी कहते हैं आप लोग, जो पानी और मिट्टी के मिक्सचर से बनता है जो तत्व, उसी को कहते हैं हीला या लेवा। तो उसी में क्या करें, खूब लोटते हैं उसी में, ठीक, जब बच्चे, तो उसी को कहते हैं काल कलौटी खेलना। तो इस प्रकार से बरसों झुंड झुंड लड़के, मतलब बहुत ज़्यादा मात्रा में लड़के अपने अपने घरों से निकले और काल कलौटी खेले, मतलब उसी जो है मिट्टी और पानी के मिश्रण में अपने आप को भिगो दें। ठीक, आगे देखते हैं, मोरे अंगना बरस की नर्दा से बहनी करे मोती, मतलब इस प्रकार से बरसो कि हमारे आंगन में, देखते हैं पहले गांव में आंगन बनता था तो उसमें क्या करते हैं, वो बीच में जो है छुड़ा खुला रहता है आंगन, जो है घरों का आंगन जो गांव में बनता है वो बीच में खुला रहता है और उसमें जो है ईंटा वगैरह जमा दिया जाता है गांव के मतलब आंगन में, या फिर अब तो फर्श की व्यवस्था हो गई, पहले जो है जो है क्या जलाया जाता था, मतलब ईंटा वगैरह जमा दिया जाता था, अब फर्श लगा दिया जाता है। तो वहाँ पे जब पानी बरसता है आंगन में तो खूब तरीके से बरसता है, मतलब खूब तेज तेज बरस जब बरसने लगता है तो उसमें से मोती निकलने लगती है, थोड़ी थोड़ी छोटी छोटी। अब वो मोती क्या हो जाती है, अब एक धार बना करके क्या होती है, एक धार बना करके ऐसे ऐसे मतलब बहने लगती है, मतलब जो नाली के तरफ, नरदहा उसको कहते हैं, यहाँ पे नरदा देखते हैं सब, नरदा मतलब होता है नाली, तो नाली के तरफ से ऐसे जाती हैं और इसमें जो है ये पानी, नाली में भी पानी के बूंदें गिरती रहती हैं, टुपो टुप टुपो टुप। तो क्या होता है इससे, जब पानी इसमें भी गिरती है तो इसमें एक प्रकार से मोती उत्पन्न होती है। जब खूब तेज से पानी बरसता है और यहाँ पे पानी की मात्रा क्या होती है, ज़्यादा हो जाती है, फिर उसमें जब पानी गिरने लगता है तो क्या होती है, इसमें से मोती जो है थोड़ी थोड़ी निकलने लगती है। एक पर कभी आप देखिएगा समय पाइएगा तो, तो वही कह रहे हैं कि हमसे हमारे नर्मदा से मोती बह करके निकले, मतलब पानी बहुत ज़्यादा बरस से कल्पना की। तो यहाँ पे आप लिख सकते हैं कवि की कल्पना जो है बहुत जो है गूढ़ है, बहुत अंदर तक है, ठीक, बहुत रहस्यमयी है। यहाँ पे लिख देखिए कि नर्मदा से बह निकले मोती, यहाँ पे पानी से मोती निकालने की बात की गई है नर्मदा के माध्यम से, नर्मदा मतलब नाली के माध्यम से, ठीक। आगे देखो, मांगी यह तो से अचरा पसारी बदरा, तनी झूम के बरस कजरारी बदरा। इस प्रकार से जो है एक स्त्री के माध्यम से कहते हैं, कि स्त्री को माध्यम बनाते हैं कि एक स्त्री है जो आंच अपना जो है आंचल फैला करके क्या कह रही है, आंचल फैला करके मांग रही है कि इस प्रकार से बरसो कि क्या हो जाए कि मतलब आंचल प्रसार से, मतलब जब कोई स्त्री होती है और जब आंचल प्रसार करके कोई चीज़ मांग रही होती है, मतलब उसको जान लीजिए बहुत रिक्वेस्ट कर रही, बहुत उसको आवश्यकता है उस वस्तु को पाने की। इसलिए कभी आपने देखा होगा गांव की औरतें जब जो है अपने पंडित, जो पंडित जी वगैरह होते हैं, जब उनका चरण स्पर्श करती है तो आंचल से स्पर्श करती हैं, या फिर अपने बड़े बुजुर्गों का जब आशीर्वाद लेती हैं तो स्त्रियां अपने आंचल को, क्योंकि वो आंचल जो होता है वो क्या होता है, शिशु ढापन सारंग दहन, और शिशु ढापन, सारंग दहन, मुंह पोछन को ठौर, ठीक, ये आंचल का काम होता है। शिशु को जब महिलाएं जो है जब बच्चों को दूध पिलाती हैं तो आंचल से ढक लेती हैं, ठीक, क्योंकि वो बहुत ज़रूरी चीज़ होती है, उस समय बहुत ज़रूरी काम हो रहा होता है, क्योंकि बच्चे का पालन पोषण उस दूध पर विकसित होता है जो माँ का दूध होता है, ठीक। और रीढ़ की हड्डी एकदम सीधी होनी चाहिए जब माँ का दूध कोई औरत पिला रही हो। आप में से बहुत सारी स्टूडेंट मेरी जो है गर्ल्स हैं, अगर वो देख रही हो तो कभी भी आपको अगर दूध पिलाना हुआ या फिर कोई ऐसी कंडीशन आई तो आप जो है रीढ़ की हड्डी बिल्कुल सीधी करके दूध पिलाइएगा। इससे क्या होगा, बच्चा जो होगा मंद बुद्धि का नहीं होगा। कभी कभी सुनते होंगे कि बच्चा पागल पैदा हुआ या फिर बच्चे की बुद्धि कम हुई है, तो वो क्या होता है, जब झुक करके रीढ़ की हड्डी टेढ़ी है तो उसका दिमागी संतुलन बच्चे का सही तरीके से विकसित नहीं हो पाता, इसलिए होता है। तो आंचल जो है बहुत एक प्रकार से बहुत तरीके से कार्य करता है। तो यहाँ पे आप एक जो है विशेष में लिख सकते हैं कि आंचल का यहाँ पे तात्पर्य बहुत सारे हैं। इस प्रकार से आप शिशु ढापन, सारंग दहन, मुंह पोछन को ठौर, ठीक, कि जब शिशु मतलब कि जैसे कि जब दिया बुताना होता है महिलाओं को तब क्या करती हैं, आंचल से बुताती हैं। शिशु ढापन, सारंग दहन, सार शिशु ढापन मतलब जब दूध पिलाना होता है तब, और उसके बाद में क्या, सारंग दहन मतलब दिया बुताना होता है। सारंग मतलब होता है जो दिया जलती है उसी को सारंग कहते हैं। सारंग दहन मतलब उसको बुताना हुआ, ठीक। तो शिशु ढापन, सारंग दहन, मुंह पोछन को ठौर। मुंह पोछन जब कहीं पे मुंह पोछना हुआ था किसी को, मतलब जैसे कि कोई माँ का जब लड़का कोई आता है तो माताएं इतनी जो है प्रेम करती हैं अपने बच्चों से कि इतनी ममता होती है माता की, क्या करती हैं अपने आंचल से क्या करती हैं उसका पसीना भी पोंछ देती हैं। अपने आंचल से, चाहे साड़ी पंद्रह सौ की हो चाहे साड़ी दो सौ की हो, उसमें परवाह नहीं करती हैं और क्या करती हैं अपने आंचल से उसका जो है पसीना पोंछ देती, चाहे अपने पति का हो चाहे अपने बच्चे का हो, ठीक है, ध्यान रखेंगे इतनी बात। तो इस प्रकार से आंचल बहुत जो है गहरी भूमिका निभाता है। और जब कभी आप देखते हो प्रसाद वगैरह आप पंडित जी आपके देते होंगे तो औरतों को जब देते होंगे तो कहते हैं जो है जो है आप जो है अपना आंचल आगे कर दीजिए। तो आंचल में क्या होता है, आंचल आगे करने से कि बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट से, बहुत अंदर आत्मा से आपको वो इच्छा है वो चीज़ की, इसलिए आप उसको मांग रही हैं, ठीक। तो क्या होता है, आंचल फैलाने से बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट की भावना मन में आती है कि बहुत ज़्यादा उसकी मतलब उत्पीड़ना है। तो यहाँ पे मांगी ऐसे तो से कह रही है स्त्री कि इस प्रकार से मैं आपसे मांग रही हूँ कि अचला मतलब अपना जो है आंचल जो है वो फैला करके कह रही हूँ कि पानी बरस जा। और यहाँ पर महिला को लेकर के यहाँ पर एक और आगे अभी बात आपके सामने आएगी, क्योंकि यहाँ पर एक औरत है, उसका पति परदेश में रह रहा है और इस प्रकार से वो कह रही है कि पानी बरसे, कि बहुत ज़्यादा ही मात्रा मतलब बहुत ज़्यादा पानी बरसे ताकि मेरे पति को ये सुधि हो जाए कि हाँ मेरी स्त्री जो है वहाँ पर अकेली है और मैं यहाँ पे परदेश में हूँ, ठीक है, उसको मेरी याद आ जाए। इस प्रकार से एक स्त्री जो है आह्वान करती है कि पानी बरसे खूब, ठीक। तो यहाँ पर भी अभी आगे चल करके आपको मैं बताऊंगा। तो एक स्त्री है वो अपना आंचल फैला करके कह रही है कि हे बादल खूब पानी बरसो, ठीक, तनी झूम के बरस कजरारे बदरा। आगे बढ़ते हैं, समझ में आई आंचल की बातें? चलो आगे बढ़िए भैया। बदरा बरस की खेतन माँ, बदरा बरस की खेतन माँ उपजे सोने कई बाली, मतलब इतना ज़्यादा बरसो सोने की बाली तो खेतों में उगेगी नहीं, तो यहाँ पे कल्पना की गई है और यहाँ पे जो है उपमा करी गई। तो इसमें लिखेंगे कि कवि की पंक्तियों में उपमा अलंकार की पुष्टि अधिकतर स्थानों पर मिली है। ठीक, जैसे कि खेतन में उपजे सोने के बाली, नर्दा से निकल पड़े मोती, तो ये सब क्या है, यहाँ पे उपमा अलंकार किया गया। क्या है, उपमा अलंकार। प्रतीकात्मक शब्दावलियों का प्रयोग किया गया। ये सारी बातें आप जो है विशेष में लिख सकते हैं। ठीक भैया बता रहे हैं, अगर कोई प्रोफेसर जो अच्छा होगा आपकी कॉपी चेक कर रहा होगा, अगर दस नंबर का प्रश्न दिया होगा, दस का दसों ना दे दिया तो मेरा नाम बदल के कुछ दूसरा रख देना आप लोग, दस का दसों दे देगा, लेकिन अगर सही तरीके से कॉपी चेक करेगा तब। ठीक है, आप इस प्रकार से लिखेंगे तो आपको विद्या गाइड साइड से कुछ पढ़ना ही नहीं है, उसको छोड़ दीजिए भैया, व्याख्या खंड आप हमसे समझिए बस। ठीक, नाचे पहिर महतुयन महतो देख बजावे ताली, मतलब इस प्रकार से बरसो कि बहुत ज़्यादा लोग खुशी हो जाएं, जिसके कारण से लोग नाचने लगे। क्या हो, क्या कहा हमने, नाचे पहिर महतुयन महतो देख बजावे ताली, मतलब इस प्रकार से मतलब बरसे आप, इस प्रकार से बरसे कि सभी लोग क्या हो, खुशी हो जाएं। और समलैंगिकता वाले प्राणी, मतलब जब पति जो है पत्नी, मतलब पत्नी नाचने लगे पति खुश हो जाए। अगर जो है मेढक है तो मेढक की पत्नी जो है, मतलब जो मतलब मेढक की जो समलैंगिकता वाली नर मादा जो है, तो एक नाचे खुशी हो, इस प्रकार से कहने का तात्पर्य। महतुन महतो देख बजावे ताली। ठीक है, नाचे पहिर मह महतुयन महतो देख बजावे, नाचे नाचे पहिर महतुयन महतो देख बजावे ताली। ठीक, समझे बात। आगे देखिए, दुखी दीनन के प्राण के प्यारे बदरा तनी झूम के बरस कजरा रे बदरा, मतलब जितने भी दीन दुखी हैं, बादल में देखा होगा आपने जो है तमाम सारी मूवीज़ देखा होगा, उसमें पानी बरसता है तो लोगों को अपने प्रेमिका और प्रेमी की याद बहुत आती है। जब पानी बरसता है भैया तो प्रेमी और प्रेमिका की बहुत ज़्यादा मात्रा में याद आती है। आपने बागी पिक्चर देखी होगी उनकी टाइगर श्रॉफ की, उसमें देखते हैं पानी बरसता, दोनों लोग पानी में निकल आते हैं। तो भैया अब उस, उस मूवी ने और ज़्यादा बढ़ावा कर दिया कि जो है लोग बहुत ज़्यादा मात्रा में पानी बरसता है तो एक दूसरे के प्रति जो है आकर्षित होते हैं। तो यही बात को मुद्दा बना लेती है यहाँ की स्त्री जो है। देखो दुखी दीनन के प्राण, मतलब इस प्रकार से बादल में जब पानी बरसता है तो सबके कलेजे को ठंडक महसूस होती है। सभी लोग अपने अपने जो है उसमें देखते हैं कि हमारे जो है जब हम एक दूसरे से मिले हुए हुए थे तब पानी बरसा था किसी प्रकार का, तो वही फिर वो सीन याद आने लगता है जो पुराना वाला सीन था। ठीक, तो दुखी दीनन के प्राण के प्यारे बदरा, यानी जो दुखी दीन है, और एक दुखी दीन है जो कि जो मतलब जिनका खेत में पानी नहीं है या फिर किसी प्रकार से वो दुखी है, जैसे जो है चिड़ई चिड़िया, ये सारे जो पशु पक्षी पेड़ पौधे ये सब ये सब पर भी दुखी है। एक प्रकार से दुखी प्रेम वाले जो है वो भी एक प्रकार से दुखी है। तो जितने भी ऐसे दीन दुखी हैं उनको क्या मिल जाएगा, सुख मिल जाएगा। और सभी का प्राण का प्यारे हो आप बदरा। इस प्रकार से आप क्या करो, तनी झूम के बरसो, ताकि क्या हो जाए, सभी क्या हो जाए, दीन दुखी जो है वो सुखी हो जाएं। अब वो स्त्री की भूमिका आती है, जो ये स्त्री ये पूरा का पूरा कविता कह रही है। राह निहारत सगरी रतिया तिल तिल कई के सर की। एक स्त्री है भैया, उसका पति जो है वो परदेश में रह रहा है और पत्नी जो है अब जो है बारिश का महीना आया लेकिन बारिश हो नहीं रही थी, तो बादल को आवाहन करती हुए सारी बातें बताती है वो स्त्री और कहती है कि देखिए इस प्रकार से केवल मेरे लिए आप ना बरसें, ये इतने प्रकार की जो सारे हमने हम आपको बता दिया कि नदी कूप सल ताल सहारे के बदरा, लता पता सूखे बिरछन के टहनी सगरी लड़की, ठीक है, ताल तलैन पानी के बदले धूरी उड़ावे अंधाधुंध बरस धरती के चूनर कहते धानी, हर लैके महंगोनी करे बिया लिया शिवरानी। तो ये सब जो बातें हुई है कि झुंड झुंड लड़कन का जुड़ के खेले काल कलौटी, बदरा बरस की खेतन माँ उपजे सोने के बाली, नाचे पहिर महतो यन महतो देख बजावे ताली। ये जो है ये सारी बातें, ये सारी बातें ये ये आपको आवाहन कर रही हैं। बादल से स्त्री कहती है कि हे बादल, और कौन लिख रहा है कविता, ये adyaprasad mishra unmatt जी लिख रहे हैं कि एक स्त्री है, उसका पति परदेश में है, वो रात में बैठी है और उसके मन में ये सारी बातें आ रही हैं। क्या आ रही हैं कि इस प्रकार से बादल के ना आने से, पानी के ना बरसने से कितना दुख पीड़ा हो रही है, कितनी दुख पीड़ा हो रही सभी लोगों को। ठीक इसी प्रकार से पीड़ा मेरे जहन में बैठती है कि मेरा पति परदेश में है और मैं यहाँ पे अकेले बैठी हूँ। ये जो है यहाँ पर भाव लिया जा रहा है। तो एक दूसरे से क्या करी गई है, उपमा करी गई है, प्रकृति का क्या किया गया है, सौंदर्यात्मक चित्रण प्रस्तुत करा गया है। नारी और प्रकृति का एक में सामंजस्य बैठा करके सारी बातें कही गई है। मतलब नारी को प्रकृति का क्या बता बता दिया गया है, एक प्रतीकात्मक रूप बताया गया है। ठीक, समझ में आई बात। तो यहाँ पे देखें, एक स्त्री है वो रात में बैठी हुई है और रात में निहारती है, बादल की तरफ देखती है। रात निहारत सगरी रतिया तिल तिल कह के सर की, तिल तिल कह के मतलब होता है कि पूरी रात बैठी थी और यही सोच रही थी कि कब मेरे पति आएंगे, उनको मेरी याद आ रही है कि नहीं आ रही है, क्या वो किसी अन्य स्त्री से मतलब जो है संबंध रख रहे हैं। इस प्रकार से उनके मन में भाव आते हैं। ऐसन बरस विदेशी कंता का सुधि आवे घर की, मतलब बादल से कह रहे हैं। अब इतने सारे जो है मुद्दे हमने आपको बता ही दिए कि धान में आप फसल लानी है, ये होना है, कुआं तालाब ताल तलैया पतझड़ सूखा, मतलब जिसकी सब प्रकार से सूखा पड़ चुका है। ये मुद्दे तो अलग हैं, ये मुद्दे तो ठीक है, इनके लिए तो आपको बरसना ही होगा। लेकिन अब मेरी बात भी सुन लीजिए, बादल से कह रही है स्त्री कि ऐसन बरस, इस प्रकार से बरसो, विदेशी कंता, विदेशी मतलब होता है विदेश में रह रहा, कंता मतलब होता है पति, कंत मतलब क्या होता है पति, ठीक है, कंत मतलब क्या होता है पति, ठीक। तो विदेशी कंता, ऐसन बरस विदेशी कंता का सुध आवे घर की, यानी सुध आ जाए उसकी अपने घर की, इस प्रकार से बरसो कि कभी जो है मतलब उसका जो सामंजस्य था, कभी ऐसी जो है जब शादी वगैरह हुई होगी या फिर कुछ ऐसी पोजीशन रही होगी कि वो पत्नी जो है मतलब पत्नी और पति के बीच में कुछ ऐसा सामंजस्य रहा होगा कि पानी बरस रहा होगा, वो याद मतलब वो उस चीज़ को याद दिलवाना चाहती है जो भूतपूर्व थी, यानी जो बीत चुकी है यादें, वो जो चीज़ें हैं मतलब उस समय पानी बरस रहा था जब ये दोनों मिले हुए थे, तो वो याद दिलवाना चाहती है अपने पति को कौन, पत्नी, ठीक। तो कह रही ऐसन बरस जैसे उस समय बरसे थे कि विदेशी कंता का सुध आ जाए घर के, कि हाँ घर पे हमारी बीबी बैठी हुई है, ठीक। जिया हूम के बरस कजरारे बदरा, तनी झूम के बरस कजरारे बदरा, जिया हूम के मतलब तो आप जो है बरसिए खूब खूब जो है उमड़ उमड़ के बरसो घूम घूम के, जिया हूम के बरस कजरारे बदरा मतलब एकदम से जी खोल करके बरसो, जिया हूम मतलब जी खोल करके बरसो आप, ठीक। इस प्रकार से समझाती है, मतलब कहती है बादल से कि ताकि जो है उसका पति, पति को सुधि आ जाए घर की और मेरे पास मतलब घर आ जाए, घर की हाल खबर ले, उसके बाद में फिर चला जाए, कोई दिक्कत नहीं। तो ये सारे मुद्दे हैं, इतनी चीज़ें आपको समझ में आई। मुझे नहीं लगता कि आपने खुद पढ़ करके इसको ऐसे इस तरीके से समझ पाया होगा, तो हमने बता दिया आपको, ये सारी बातें आपके समझ में आ गई होंगी। अगर वीडियो समझ में आ गई है मित्रों, तो अगर आप इस वीडियो को शेयर नहीं करते हैं तो फिर इसमें आपकी जो है क्या है, आपकी इसमें चालाकी है, क्योंकि इस वीडियो को शेयर करिए भाई, क्योंकि मैं उसी लिए वीडियो बनाता हूं ताकि लोगों तक पहुंचे और लोग वास्तविकता से परिचित हो सकें, और जो चीज़ें मेरे साथ हो गई हैं मतलब मैं नहीं पढ़ पाया सही तरीके से, तो आप लोगों में वो चीज़ें ना हो कि आप लोग सही से ना पढ़ पाएँ। आप लोग अच्छे तरीके से पढ़िए, एक एक कविता को फोड़ फोड़ के पढ़ा दूंगा, एक एक कविता को रख दूंगा, ठीक, मतलब आपके सामने भावार्थ, संदर्भ, व्याख्या, प्रसंग, विशेष सब। तो आप लोग फटाफट वीडियो को लाइक करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर मिलता रहेगा। पूरा का पूरा सिलेबस ShuklaStudyPoint के यूट्यूब चैनल पर परीक्षा के अंतिम समय तक आपका अपलोड हो जाएगा, बस आपको देख के जाना रहेगा, ठीक। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।